Pallava राजवंश, इतिहास, संस्थापक, शासक, कला और धर्म। Pallava राजवंश दक्षिण भारतीय उपमहाद्वीप में 275 सीई से आठ सौ सत्तानवे सीई तक स्थित था। यूपीएससी परीक्षा के लिए Pallava राजवंश, इतिहास, संस्थापक, शासक, कला, साहित्य और धर्म के बारे में सब कुछ पढ़े। Pallava वंश। Pallava राजवंश दक्षिण भारत के क्षेत्र में स्थित था। Pallava वंश का शासन 275 से आठ सौ सत्तानवे ईस्वी तक चला। उन्होंने धर्म, दर्शन, कला, सिक्के और वास्तुकला के क्षेत्रों में महत्वपूर्ण रूप से जोड़ा और दक्षिण भारत में सबसे शक्तिशाली शासक थे। महेंद्रवर्मन प्रथम और Narasimhavarman प्रथम पल्लवों की शक्ति के शीर्ष थे। टोंडामंडलम में अपने पूरे शासनकाल के दौरान वे दक्षिण में चोलों और पांड्यों के Tamil राज्यों और उत्तर में बादामी के चालुक्यों के साथ थे। उनके किनारे के मंदिर का डिजाइन उनके बारे में सबसे ज्यादा याद किया जाता है। इस लेख में हम यूपीएससी पाठ्यक्रम के इतिहास खंड के एक महत्वपूर्ण भाग के रूप में Pallava राजवंश 275 सी आठ सौ सत्तानवे सी पर चर्चा करेंगे। Pallava राजवंश का इतिहास। पल्लवों का इतिहास अस्पष्ट है। इतिहासकारों द्वारा कई विचार सामने रखे गए हैं। कुछ इतिहासकारों का दावा है कि वे पार्थियन लोगों की एक शाखा है, एक ईरानी जनजाति जो धीरे-धीरे दक्षिण भारत में चली गई। कुछ लोग दावा करते हैं कि वे एक स्वदेशी राजवंश हैं जो दक्षिण में उत्पन्न हुए थे और विभिन्न कुलों का एक संलयन था। कुछ विशेषज्ञों के अनुसार वे मद्रास के पास तोंडाईमंडलम क्षेत्र से उत्पन्न हुए थे और पहले वहां बसे थे। एक अन्य परिकल्पना में कहा गया है कि वे मणिपल्लवम में जन्मे नागा राजकुमारी और चोल राजकुमार श्रीलंका के बच्चे हैं। कुछ लोगों को लगता है कि सातवाहनों का पल्लवों के साथ विवाद था। चौथी शताब्दी ईस्वी की शुरुआत में पहले Pallava राजाओं ने शासन किया। बादामी के चालुक्यों, मदुरै के पांड्यों और Kanchipuram के पल्लवों ने सातवीं शताब्दी ईस्वी तक दक्षिणी भारत के नियंत्रण के लिए लड़ाई लड़ी। Pallava राजवंश के संस्थापक। Pallava राजवंश के संस्थापक को सिम्हा विष्णु माना जाता है। वह एक सफल विजेता और सेनापति था जिसने कांची की स्थापना की, जिसे Kanchipuram के नाम से भी जाना जाता है, को अपनी राजधानी के रूप में स्थापित किया। वह सिंहवर्मन थ्री के पुत्र अवनिसिम्हा के रूप में भी जाने जाते थे और भारत के सबसे शानदार Pallava शासकों में से एक थे। उन्होंने 556 से 590 सीई तक शासन किया। Pallava वंश विस्तार। Kanchipuram पल्लवों के मुख्य शहर के रूप में कार्य करता था। जब वे अपने सबसे शक्तिशाली थे तो उनके क्षेत्र आंध्र प्रदेश के उत्तरी क्षेत्र से दक्षिणी नदी कावेरी तक फैले हुए थे। पल्लवों की शक्ति ने सातवीं शताब्दी के दौरान चोलों को एक छोटी शक्ति के रूप में वापस लाने की अनुमति दी। Pallava सम्राट Narasimhavarman, जिन्होंने चालुक्यों को उखाड़ फेंका, ने वातापी, बादामी पर कब्जा कर लिया। पांड्य, चालुक्यों और पल्लवों सभी ने कालभ्र विद्रोह को समाप्त करने के लिए मिलकर काम किया। कालभ्र ब्राह्मणवादी शासकों द्वारा ब्राह्मणों को दिए गए अनगिनत भूमि अनुदानों, ब्रह्मदेय का विरोध कर रहे थे। Pallava राजवंश मानचित्र। नीचे Pallava राजवंश का नक्शा दर्शाया गया है। Pallava.
Pallava वंश के शासक शिवस्कंद वर्मन, चौथी शताब्दी ईस्वी। शुरुआती राजाओं में से वह सबसे शक्तिशाली था। इसकी शुरुआत चौथी शताब्दी ईस्वी में शासक के रूप में हुई थी। चार्टर दो सौ तिरासी ईस्वी में कांची के शिवस्कंदवर्मन द्वारा दिया गया था, जो एक Pallava राजा था जिसने 275 से 300 सी तक शासन किया था। उन्होंने अश्वमेध और अन्य वैदिक प्रसाद चढ़ाए। सिंहवर्मन सिंहविष्णु 575 से 600 ई। वंश का पहला राजा सिंहविष्णु था। शाही पल्लवों का युग तब शुरू हुआ जब सिंहविष्णु ने कालभ्रों को परास्त कर दिया। उसने चोल, पांड्य और चेर देशों के राजाओं को भी उखाड़ फेंका। कृष्णा और कावेरी नदियों के बीच उन्होंने पूरे क्षेत्र पर पूर्ण शक्ति रखी। उनका नाम अवनिसिम्हा था और वे विष्णु, पृथ्वी के शेर, की पूजा करते थे। परंपरा यह है कि महान कवि भरवी ने उनके महल में उनसे मुलाकात की। महेंद्रवर्मन 600 से 630 ई। सिंहविष्णु का पुत्र महेंद्रवर्मन प्रथम उसके पीछे पीछे चल पड़ा। वह कई कौशल के साथ एक बहुश्रुत था। वह एक राजनीतिज्ञ, एक सैनिक, एक कवि, एक वास्तुकार, एक संगीतकार और एक धार्मिक सुधारक थे। मत्तविलासा के अलावा उन्होंने चित्रकारापुली, विचित्र चित्त, गुंडाभा और ललितांकुरा की उपाधियां भी धारण की। लंबे समय से चल रहा Pallava Chalukya विवाद इसी दौरान शुरू हुआ। कांची के पास पुलकेशिन द्वितीय ने पुल्लूर लड़ाई में महेंद्रवर्मन प्रथम को हराया। पुलकेशिन द्वितीय Pallava राजधानी पहुंचने के करीब था जब महेंद्रवर्मन ने उसे अपने उत्तरी प्रांतों का नियंत्रण देकर शांति खरीदी थी। Narasimhavarman प्रथम 630 से 668 ई। Pallava वंश का अधिकार और प्रतिष्ठा पल्लवों में सबसे महान Narasimhavarman प्रथम के अधीन अविश्वसनीय ऊंचाइयों पर पहुंच गई। उनका नाम महामल्ला या ममल्ला, महान सेनानी के लिए अरबी है। उनके पिता ने Pallava Chalukya युद्ध शुरू किया, जिसे उन्होंने प्रभावी ढंग से आगे बढ़ाया। वह Chalukya राजा पुलकेशिन द्वितीय से बदला लेना चाहता था, जिसने उसके पिता को हराया था। उन्होंने तीन संघर्षों में पुलकेशिन द्वितीय को हराया, जिसमें 642 ईस्वी में कांची के करीब मणिमंगलम में एक भी शामिल था। Narasimhavarman ने पुलकेशिन द्वितीय को उनकी मृत्यु, वातापी के विजेता के बाद वातापिकोंडा के रूप में सफल किया। Pallava राजवंश वास्तुकला। Pallava साम्राज्य द्रविड़ शैली की इमारतों के समर्थन के लिए प्रसिद्ध था। उन्होंने रॉकेट इमारतों से पत्थर के मंदिरों में परिवर्तन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जो आज भी महाबलीपुरम में देखी जा सकती है। इन शक्तिशाली शासकों ने पारंपरिक द्रविड़ वास्तुकला के मूल सिद्धांतों की स्थापना की और अविश्वसनीय मूर्तियों और शानदार मंदिरों को पीछे छोड़ दिया जो आज भी खड़े हैं। चीनी यात्री ह्वेन सांग ने चीन में बौद्ध धर्म के चान, जेन स्कूल के निर्माता बोधिधर्म का वर्णन Pallava वंश के एक राजकुमार स्कंदवर्मन चतुर्थ, नंदीवर्मन प्रथम के समकालीन और सिम्हावर्मन द्वितीय के पुत्र के रूप में किया है। ह्वेन सांग ने Pallava कानून के दौरान Kanchipuram का दौरा किया और उनके उदार फरमान को सुशोभित किया। Narasimhavarman द्वितीय ने Kanchipuram में बीच मंदिर और कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किया। बेहतरीन स्थापत्य प्रतिष्ठा वाले दो मंदिर कैलाशनाथ और वैकुंठ पेरुमल हैं। पल्लवों के अतीत को दर्शाती मूर्तियां आठवीं शताब्दी ईस्वी में निर्मित एक बहुमंजिला मंदिर वैकुंठ पेरुमल मंदिर में पाई जा सकती हैं।
Pallava वंश प्रमुख साहित्यिक कार्य। पल्लवों ने स्कूली शिक्षा का भरपूर समर्थन किया। उनकी राजधानी कांची अध्ययन का एक ऐतिहासिक केंद्र था। कांची में प्रसिद्ध घाटिका ने पूरे भारत और विदेशों के छात्रों को आकर्षित किया। कदम वंश के संस्थापक मयूर सरमन ने कांची में वेदों की शिक्षा प्राप्त की थी। बौद्ध लेखक डिंगनागा ने सीखने के लिए कांची की यात्रा की। धर्मपाल, जो अंततः नालंदा विश्वविद्यालय के अध्यक्ष बने, का जन्म और पालन पोषण कांची में हुआ था। प्रख्यात Sanskrit विद्वान भरवी सिंहविष्णु के शासनकाल में निवास करते थे। एक अन्य Sanskrit लेखक दंडिन Narasimhavarman द्वितीय के महल में अतिथि थे। महेंद्रवर्मन प्रथम ने Sanskrit नाटक मत्तविलासा प्रहासन की रचना की। इस दौरान Tamil लेखन में भी तरक्की हुई थी। इस अवधि में नृत्य और संगीत दोनों फले फूले। Tamil भक्ति संतों ने संगीत और आंदोलन के माध्यम से दयालु भगवान की अवधारणा को मूर्त रूप दिया। धार्मिक गीतों के गायन के साथ संगीत और नृत्य का उपयोग किया जाता था। Pallava वंश धर्म। Pallava राजवंश के स्थानीय धर्म शैव धर्म को अपनाया गया और वे द्रविड़ बन गए। प्रारंभ में पल्लवों की पहचान ब्रह्मा क्षत्रियों, हथियारों की खोज में ब्राह्मण के रूप में की गई थी। पल्लवों को पांचवीं शताब्दी ईस्वी तक तमिलनाडु के कुरुबा या कुरुम्बर से क्षत्रिय माना जाता था। उन्होंने सनातन धर्म की वकालत की। कुछ राजाओं ने प्रचलित परंपराओं के अनुसार अश्वमेध और अन्य वैदिक यज्ञों की पेशकश की। उन्होंने देवताओं और ब्राह्मणों को भूमि के उपहार भेंट किए। महेंद्रवर्मन प्रथम बाद में जैन धर्म का भक्त बन गया, जैसा कि शायद उनके पिता थे। बाद में महेंद्रवर्मन ने शैव मास्टर अप्पार द्वारा निर्देशित हिंदू धर्म में परिवर्तित हो गए। राष्ट्रकूटों के उद्भव के साथ Pallava राजवंश का पतन हो गया था। आठ सौ सत्तानवे ईस्वी में चोल राजा विजयालय ने अंतिम Pallava सम्राट अपराजितावर्मन को निर्णायक रूप से हराया। Pallava वंश का पतन। कांची पर विक्रमादित्य द्वितीय के हमले और उस शहर के अस्थायी कब्जे ने दक्षिण भारत पर Pallava राजवंश के अंत की शुरुआत को चिन्हित किया। पश्चिमी भारत के गंगाओं, राष्ट्रकूटों और पांड्यों ने Pallava साम्राज्य पर बमबारी की। राष्ट्रकूट साम्राज्य के शासक दंतीदुर्ग ने नंदीवर्मन को परास्त कर दिया। नंदीवर्मन ने Pallava साम्राज्य को टूटने से बचाने के लिए अपनी बेटी रेवा को दंतीदुर्ग में शादी के लिए उपलब्ध कराया। केवल नौवीं शताब्दी ईस्वी के अंत तक Pallava का अधिकार जारी रहा। दंतिवर्मन सात सौ पचानवे से आठ सौ छियालीस सी, नंदीवर्मन थ्री आठ सौ छियालीस से आठ सौ उनहत्तर सी और नृपतुंग कुछ प्रमुख राजा आठ सौ उनहत्तर से आठ सौ निन्यानवे सी थे। अपराजितावर्मन ने नौ सौ तीन ईस्वी में अंतिम Pallava सम्राट के रूप में शासन किया। चोल राजा आदित्य प्रथम ने अपराजितवर्मन को हराया और कांची क्षेत्र पर नियंत्रण कर लिया। परिणामस्वरूप दक्षिण भारत पर अब पल्लवों का शासन नहीं था।